नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर पड़ताल दुनिया भर की। दुनिया की पड़ताल करते समय जो नज़ारे दिखाई देते हैं, जो कूटनीति दिखाई देती है, वो बहुत गंभीर सवाल उठाती है। आज सबसे बड़ा सवाल दुनिया के सामने है कि यूक्रेन युद्ध रुकेगा या नहीं रुकेगा, और रुकेगा तो इसके पीछे कौन से पहलू होंगे जो निर्णायक होंगे। लेकिन ठीक उसी समय हमें याद आता है बीस साल पहले हुआ इराक पर हमला। आखिर क्या वजह थी उसकी, उस पर हम बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले निगाह दुनिया में चल रहे सबसे अहम डेवलपमेंट के ऊपर। दोस्तों, स्क्रीन पे आपको दिखाई दे रहे हैं दुनिया के दो अहम ताकतवर नेता। ये दोनों मिलते हैं रूस में और मुद्दा होता है यूक्रेन युद्ध में क्या शांति का रास्ता निकाला जा सकता है। और देखिए जिस तरह से चीन के शी जिनपिंग मिलते हैं पुतिन से और राह निकालने की कोशिश करते हैं, और जिसके बारे में बहुत गंभीर चर्चा हो रही है कि क्या चीन जिस तरह से सऊदी अरब और ईरान को एक साथ लाता है, समझौता कराता है, उसी तरह की भूमिका क्या यूक्रेन युद्ध में शी जिनपिंग निभा पाएंगे? क्या उनका अंतर्राष्ट्रीय कद बढ़ेगा? ये आज का सबसे बड़ा सवाल है। ये है युद्ध भूमि, यह है यूक्रेन, जहां युद्ध चल रहा है। रोज ही खबरें आ रही हैं अलग अलग तरह की, और इन खबरों के बीच सबसे राहत की बात है कि शांति की बात अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उठी है और बताया जा रहा है कि शी जिनपिंग जाएंगे यूक्रेन भी। और जिस तरह से रिस्पॉन्स हो रहा है, जिस तरह से लोग देख रहे हैं, उससे एक बात साफ दिखाई देती है कि इस समय युद्ध के बजाय शांति की दिशा में कदम बढ़ रहे हैं। ऐसे में दोस्तों बहुत जरूरी है यह याद करना कि जो युद्ध इससे पहले किए गए हैं, उन युद्धों की जो वजह बताई गई वह किस तरह का फ्रॉड था, मानवता के खिलाफ उठाया गया कदम था। ऐसे में सबसे बड़ी तस्वीर नजर आती है इराक युद्ध की, जिसे बीस साल पूरे हुए। बीस साल में किस तरह से पूरा इलाका तबाह हुआ और युद्ध जिस आधार पर लड़ा गया वह पूरी तरह से फर्जी था, देश और दुनिया देख चुकी है। इस पर चर्चा के लिए हम चलेंगे प्रबीर पुरकायस्थ से बात करने। प्रबीर, आज हम सबसे पहले बात करेंगे इराक के बारे में। इराक पर अमेरिका और अमेरिका के नेतृत्व में जो हमला हुआ था उसको बीस साल हो गए हैं, बीस मार्च को बीस साल, और उसके बाद से इराक पूरी दुनिया के सामने है, जिस तबाही के कगार पे खड़ा है। क्यों हमला किया गया था इराक पर, क्या वजह बताई गई थी, कैसे हमें आज याद करना चाहिए इराक पे जो हमला हुआ था उसे?
साफ है कि इराक पे जो हमला था ये तो इसलिए था कि सद्दाम हुसैन को और इराक को वेस्ट एशिया की मानचित्र से निकाल देने का, ताकि वहाँ कोई भी रेजिस्टेंस अमरीकी ताकतों को न हो। सद्दाम हुसैन भूल नहीं जाना चाहिए, सद्दाम हुसैन अमेरिका का पिट्टू थे, ईरान से लड़ाई कर चुके थे अमेरिका का इशारे पे, और उस वक्त जितने पॉइजन गैस वगैरह की बात होती थी इराक को दिया गया था ईरान के जंग के खिलाफ,
मतलब इराक को इस्तेमाल किया जा रहा था ईरान के खिलाफ।
ईरान के खिलाफ। पर बाद में सद्दाम हुसैन को लगा कि मैं भी एक प्लेयर हूँ इस इलाके में, तो तब उनको लगा कि इराक को हटा देना चाहिए। और ये भी उनको पहले से ही मालूम था। इक्यानवे में आपको याद होगा वहाँ पर ये एक युद्ध सीनियर बुश ने कर चुके थे इराक के खिलाफ, और उसको कुवैत से उसको भगा दिए थे, जो कुवैत पर हमला सद्दाम हुसैन ने किया था। तो तब से अमेरिका का निशाने पे है कि इराक और सद्दाम हुसैन को विध्वस्त करना है ताकि इराक कोई शक्ति बनके इस इलाके में न रहे।
जी।
तो उसके साथ साथ जो उन्होंने हथियार इस्तेमाल किया था वो यह था कि यहाँ पर धर्मीय विरोध जो है, शिया सुन्नी लड़ाई कराना चाहिए और इस तरह से इराक को विभाजित रखें। अब जानते हैं डिवाइड एंड रूल बहुत पुरानी खेल है, साम्राज्यवादियों का, अंग्रेज का था, हिंदुस्तान लेकर तमाम मुल्कों में ही किया था।
जी जी
तो दूसरा चीज़ था। और यह भी सही है कि इराक का इराक का जो रेजिस्टेंस कहते हैं, विरोध जो है सद्दाम हुसैन की तरफ से, वो ज़्यादा नहीं, नहीं ज़्यादा दिन नहीं चला, करीब एक महीने में ख़त्म हो गया था लड़ाई, क्योंकि बहुत सारे सेना जो सेनानी थे, जो जनरल्स थे, इन्होंने पहले ही पैसा वैसा लेके कह दिया था हम लड़ाई नहीं करेंगे।
जी।
तो बीस पच्चीस दिन में उनका कैपिटल भी,
हाँ, तकरीबन उन्होंने मेरे ख्याल से नौ अप्रैल को मूर्ति गिरा दी थी सद्दाम हुसैन की। यहाँ एक और चीज़ मुझे लगता है दर्शक ज़रूर याद रखना चाहिए उनको, जो पूरा का पूरा हमला था वो ये कह के कि वहाँ पर वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन है। ये एक बहुत बड़ा, और जिसको जॉर्ज बुश जो है आ, सबको बताते हैं दुनिया को, हाँ टोनी ब्लेयर भी, कि मतलब यहाँ पे ऐसे हथियारों का जखीरा है जो दुनिया भर में तबाही ला सकते हैं।
टोनी ब्लेयर भी। दो चीज़ है इसमें, एक तो वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन का मतलब क्या है, एक तो न्यूक्लियर वेपन्स और दूसरा है केमिकल वेपन्स।
जी।
तो इराक के बारे में कहना था कि केमिकल वेपन्स ये बना रहे हैं और न्यूक्लियर वेपन्स की बनाने की इरादा भी इरादा भी इनका है।
पर जोर था केमिकल एंड बायोलॉजिकल वेपन्स का।
जिसे दुनिया पूरी आतंकित थी कि कुछ भी कर सकता है इराक और सद्दाम हुसैन।
और ये भी ये भी कहा था कि इससे दूसरे जगहों पर अटैक करना, दूसरे जगहों पर अटैक करना बीस मिनट, चालीस मिनट, तीस मिनट पे कर सकता है।
जी
इस तरह का डर पैदा करने की इस इलाके में कोशिश की गई थी। पर जो तस्वीरें दिखाई थी उस वक्त, आपको याद होगा यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में कॉलिन पावल, जो उनका डिफेंस सेक्रेटरी, हमारे हिसाब से डिफेंस मिनिस्टर कह सकते हैं, वो उन्होंने दिखाया था, जिसमें दिखाया था देखो ये बायोलॉजिकल वेपन्स है, जो कि एक्चुअली न बायोलॉजिकल वेपन्स, वो तो लोग क्या कहेंगे मूविंग डिस्पेंसरी के तरह था लोगों को टीका देने के लिए।
जी जी जी।
तो और उनको क्या मालूम नहीं था ये सब गलत है? बिल्कुल मालूम था।
तो यानी एक तरह से इराक युद्ध, इराक पे जो हमला था और उसके बाद की जो हकीकत थी, उसने ये स्थापित किया खुद उनकी रिपोर्ट्स ने कि सारा का सारा झूठ पर रचा गया था, क्योंकि कोई भी वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन खुद अमेरिका और ये जो पूरी फोर्सेस थी ये क्लेम नहीं कर पाई, नहीं दिखा पाई दुनिया को।
पर देखिए, इसके पीछे पूरी मनगढ़ंत कहानी बनाई गई थी। इंटेलिजेंस एजेंसीज की इस्तेमाल किया गया था, अमेरिकी इंटेलिजेंस एजेंसीज और ब्रिटिश इंटेलिजेंस एजेंसीज की, जिसमें उनको मालूम था कि यह गलत किस्से बताए जा रहे हैं, पर यह किस्सा बताया गया था कि इनके पास बायोलॉजिकल केमिकल वेपन्स है। आपको याद होगा कॉलिन पावल ने ऐसे तस्वीरें भी दिखाई थी यूनाइटेड सिक्योरिटी काउंसिल में, कह के देखो ये बायोलॉजिकल वेपन्स इराक बना रहा है और इसके पास बहुत सारे केमिकल वेपन्स मौजूद है वहाँ पे। तीसरी बात, जो न्यूक्लियर वेपन्स की बात कह रही थी कि हालांकि यहाँ पर काफ़ी इंस्पेक्शन हो चुका था और सद्दाम हुसैन की केमिकल वेपन्स उसके पास नहीं है और इसमें न्यूक्लियर वेपन्स की कोई रिसर्च बरकरार नहीं है, सब मालूम था। यूनाइटेड नेशंस की जो और और भी एजेंसीज जो है ये उनमें काफ़ी छानबीन किया था वहाँ पर, सबको नकार के बुश की एडमिनिस्ट्रेशन ने ये बताया था कि वहाँ पर वो येलो केक अफ्रीका से इंपोर्ट कर रहा है, जिसका मकसद यह है न्यूक्लियर वेपन्स बनाना। ये सब, हाँ, येलो केक्स, वो यूरेनियम का और यूरेनियम की और जो है खनिज पदार्थ है, तो उसको यूरो केक्स, यूरेनियम की येलो केक्स वो इंपोर्ट करने की बात कर रहे थे, जबकि मालूम था कि ये बिल्कुल झूठ है।
येलो केक, यूरेनियम और
उनकी प्राइम मिनिस्टर ब्रिटेन की और प्रेसिडेंट यूनाइटेड स्टेट्स दोनों को मालूम था ये झूठ है, तो किया क्यों था? ये सवाल सबसे बड़ा सवाल है, किया क्यों था?
जी, सबसे बड़ा सवाल ये।
वही मैंने जो कहा, इसका राजनीतिक मकसद था इस इलाके पर कब्जा करना, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा तेल पैदा करता है दुनिया में, इस इलाके से होता है। और सऊदी अरेबिया हो, ईरान हो, इन पर तो डायरेक्ट हमला करने की उस वक्त कोई बात तो होती हो, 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 हो नहीं रही थी क्योंकि सऊदी अरेबिया उनका मित्र था। पर उसके साथ साथ अगर आप देखें, इतने सारे और देशों पर जिसमें स्टार लगाए हुआ है, सात देश ऐसे हैं,
हम्म मतलब ईरान, इराक, सीरिया,
इरा, Iraq को छोड़ के सीरिया, आपका यहाँ पर लेबनान, सूडान, लीबिया, सोमालिया और ईरान।
लीबिया is जी हम्म जी
ईरान तो बहुत दिन से इनके प्रतिद्वंदी रहा है। तो इन देशों का सीरिया क्यों, लेबनान क्यों, लीबिया क्यों, सूडान क्यों, सोमालिया क्यों, ये प्रश्न चिन्ह है दुनिया के सामने क्यों है।
लीबिया
और ये आप देखेंगे सचमुच इस तरह के अटैक्स हुए। ईरान पर अभी तक हमला नहीं कर पाए, पर सीरिया हुआ है। सीरिया में अभी भी उसका तीस प्रतिशत इलाका अमेरिका के पास है।
जी
हालांकि अमेरिका को किसी ने वहाँ नहीं पूछा, वो कहा हम आईसिस के खिलाफ लड़ने आए हैं यहाँ पर, जबकि सीरिया सरकार कह रही है हम संभाल लेंगे, आप जाइए, जाने के लिए तैयार नहीं है।
लड़ने आए जी
लेबनान में क्योंकि इसराइल की प्रतिद्वंदी है, तो इसराइल यहाँ पर है, इसराइल की प्रतिद्वंदी है।
जी
लीबिया में लीबिया का तबाही क्यों किया?
लीबिया को तबाही किया।
क्योंकि मैं पहले भी इसकी जिक्र कर चुका हूँ कि वहाँ पर गद्दाफी जो है उनको बहुत बड़ा दुश्मन वो मानते थे, इसीलिए क्योंकि लीबिया के पास तेल है और इसके वजह से अफ्रीकन यूनियन में गद्दाफी और लीबिया की काफ़ी प्रभाव था।
जी
अफ्रीकन यूनियन को वो सपोर्ट करते थे फाइनेंशियली,
वो उस तरह से लूट नहीं पा रहे थे जिस तरह से वो चाह रहे थे।
वो पूरा अफ्रीका की जो यूनिटी थी उसको नष्ट करना चाहते थे और उस पर लीबिया क्योंकि अफ्रीकन यूनियन को मदद करता था, इसीलिए अफ्रीकन यूनियन टारगेट अगर हो तो पहले लीबिया के गद्दाफी को हटाने की ज़रूरत है। आप जानते हैं कि लीबिया आज भी तहस नहस है और पूरा नॉर्थ अफ्रीका के इसके वजह से अराजकता फैली है।
भीषण हिंसा का हाँ। शिकार है वो।
सूडान दो टुकड़े में बढ़ गया है, सिविल वॉर वहाँ पर हुआ है और सोमालिया आज भी वहाँ पर उस किस किसी तरह क्या कहेंगे कि एक स्थायी सरकार आज भी वहाँ नहीं है, अभी भी वहाँ सिविल वॉर अराजकता अभी भी फैला हुआ है। तो ये दो चीज़ दर्शाता है, एक तो है देश को गिराना, एक शासन को गिराना आसान है, अगर आप अमेरिका हो, अगर आप नेटो की शक्ति आपके पीछे है तब वो कर सकते हो, पर देश जोड़ना, देश को बनाना, ये बड़ा मुश्किल काम है।
जी जी
इसीलिए आज भी इराक में अराजकता है, उस तरह नहीं है जो पहले था, पर अभी भी है, अभी भी वहाँ मिलिशियास है, अभी भी लड़ाई है, शिया सुन्नी की द्वंद्व डिवाइड एंड रूल के तौर पर इराक में है। और लीबिया सूडान में तो सिविल वॉर ही हो चुका है, सोमालिया आज भी वहाँ पर स्टेट के हिसाब से बरकरार नहीं है, वो स्टेट सरकार ये दोनों वहाँ पर ध्वस्त हो चुका है, सिविल वॉर्स वहाँ पर चल रहे हैं और अभी भी अमेरिका वहाँ लगातार बमबारी करता है सोमालिया में ख़ास तौर से।
जी।
तो ये जो है इसके साथ येमेन भी जोड़ना पड़ेगा। आज येमेन में भी लड़ाई चल रही है, सिविल वॉर चल रही है और उनका जो मुख्य क्या कहेंगे निशाना था ईरान, क्योंकि ईरान और एक दिन डिस्कस करेंगे, ईरान की जिस तरह से अंदर अभी भी अमेरिका विरोधी शक्ति या मजबूत है या समझ मजबूत है, इसलिए ईरान और बड़ा मुल्क है, छोटा मुल्क नहीं है, ईरान पे हमला नहीं कर पा रहे हैं, पर करने के इरादा अभी भी अब जानते हैं बरकरार।
जी, निशाना था जी, मजबूत है जी जी। तो कम से कम बीस साल के हम जब रिव्यू कर रहे हैं तो कई चीजें लगती हैं कि बीस लाख इराकी लोग मारे गए युद्ध में। मैं सिर्फ युद्ध की बात कर रही हूँ, ना पहले की ना बाद की। और चार हजार पांच हजार के करीब अमरीकी और जो सेना थी वो मारी गई। तो इस तरह से देखिए कि ये जो पूरा का पूरा इलाका है, क्योंकि हम अफगानिस्तान की बात नहीं कर रहे, अफगानिस्तान इससे पहले भी वो निशाने पर ले चुके थे, बीस दो हज़ार आक्रमण कर चुके थे।
वो दो हज़ार एक में उस पर आक्रमण कर चुके थे।
तो बीस लाख इराकी नागरिक सिर्फ इस युद्ध में हताहत हुए। चार से पांच हजार के करीब अमेरिका और गठजोड़ के जो सेना थे वो हुई। और पूरा इलाका जो हमारे दर्शक भी देख पा रहे हैं, ये जो पूरा इलाका है ये एक तरह से युद्ध जोन बन गया। यहाँ पे तमाम तरह की अशांतियां हैं और अमेरिका एक झूठ पर इतना बड़ा, इतनी बड़ी कूटनीति उसने खेली है।
खैर वो तो लोग भूल जाते हैं क्योंकि आजकल तो लोगों की याददाश्त भी क्षणिक होता है, बहुत जल्दी भूल जाते हैं। नया युद्ध होता है तो अमेरिका की जो जनता है, ख़ास तौर से अमेरिका, वेस्टर्न यूरोप, यू के, इनकी जनता की ही बात करनी पड़ेगी, क्योंकि बागडोर तो दुनिया की पिछले बीस साल लग इनकी लग, उनको लगता है कि हमारे पास ही है, और ये सही है।
इन्हीं के पास रही।
उस वक्त रशिया विध्वस्त था, चीन उस तरह से दुनिया पे आया नहीं था, भारतवर्ष इकोनॉमिकली का इतना मजबूत नहीं था, तो उनको लगता था दुनिया का हम ही कर्णधार है, हम ही बताएंगे कैसे चलना है। और इराक दुनिया को एक सबक था, हमारे खिलाफत अगर आप करते हो, मुखालफत करते हो, तो ये सज़ा आपको दे सकते हैं। अगर हम सोचते हैं कि ये देना है आपको, हम किसी भी देश में घुस के उसको तहस नहस करके उसकी तख्ता पलट देंगे। पर बीस साल बाद क्या निकला कि पलटना आसान है, जोड़ना आसान नहीं है। और धीरे धीरे दुनिया को ये जो चीज़ लग रहा था कि उनकी एकछत्र आधिपत्य सोल हेजेमॉन के रूप में अमेरिका रहेगा, वो धीरे धीरे खत्म हो रहा है।
वो भी खत्म हो गया। जी। अब हम बात करते हैं जापान और भारत और उस बहाने इंडो-पैसिफिक इलाके की, क्योंकि इस समय जापान के प्रधानमंत्री भारत आए हुए हैं। उन्होंने भी बात की मोदी जी से और कहा कि इंडो-पैसिफिक इलाके को वो बहुत फ्री और तनाव मुक्त रखना चाहते हैं। और इसी क्रम में बहुत जरूरी है बात करना ऑक यू एस डील के बारे में, सबमरीन डील जो हुई है उसके बारे में। वो क्यों हुई इतने बड़ी राशि, आठ न्यूक्लियर सबमरीन्स पर, ये इलाका क्या देख रहा है?
देखिए, पहली बात तो ये है, जो आपने खिशिदा और भारतवर्ष की बात, मोदी जी की बात करी, खिशिदा जी मोदी जी जो भी कहें <clears throat> ये साफ है कि भारतवर्ष मिलिट्री अलायंस में इस वक्त जाना नहीं चाहता। चीन विरोधी हो या अमेरिका पक्षी हो, दोनों तरफ से वो अपने आप को इस मिलिट्री अलायंसेस से अलग रखना चाहता है। इसमें कोई दो राय नहीं है। नॉर्दर्न बॉर्डर लेके इंडिया चाइना के बीच में तनाव है, पर जो पहले लग रहा था कि शायद क्वाड के नाम पे हिंदुस्तान भी, भारतवर्ष भी अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, जापान के साथ शामिल हो जाएगा मिलिट्री पैक्ट में, वो नहीं हुआ है, पहली बात।
हम्म
दूसरी बात, उसके जगह पर अमेरिका
और क्वाड कोई मिलिट्री अलायंस भी नहीं है।
नहीं बना।
जी
जापान हालांकि अमेरिका के साथ मिलिटरीली है और इस पर कोई दो राय नहीं है। चीन की politics में, चीन के खिलाफ जो politics है, ताइवान को लेके जो है, उस पर जापान अमेरिका के साथ है, मिलिट्री पार्टनर है।
जी।
पर यहाँ जो चीज़ निकल के आ रही है कि ऑक AUKUS, Australia, United States और यूनाइटेड किंगडम, ये तीन देश मिलके ये सबमरीन डील की है, जिसमें पहले फ्रांस, जो भी उनका नेटो का पार्टनर है, उनको निकाल दिया था, करीब एक साल पहले हुआ।
AUKUS deal, hmm U K, जी हम्म
अभी डील का पूरा चित्र सामने आया है, जिसमें आपने कहा तीन सौ अड़सठ बिलियन डॉलर, शायद इतनी बड़ी रकम की डील ये है।
जी
पर पहला सबमरीन मिलेगा सत्ताईस साल बाद, आज नहीं सत्ताईस साल बाद।
जी हम्म
तो सत्ताईस साल बाद किसने देखा है? तो उसमें दुनिया की मानचित्र क्या रहेगा, किसको मालूम।
दो हज़ार पचास में, हम्म
सैतालीस से पचास के बीच में शायद एक दो मिलने की संभावना है।
हाँ पचास का उन्होंने कहा जी।
सवाल ये है कि आप देखे हैं बीस साल में वेस्ट एशिया में, इराक में कितनी परिवर्तन हुई है, अमेरिका जो सोचा था और कहाँ पहुँचे। तो ये जो ऑकस की ये कल्पना है कि ये तीन देश, अमेरिका, यूनाइटेड किंगडम जो इस मानचित्र में नहीं आते हैं, और अमेरिका मिलके इस पूरा इलाके का नेवी के द्वारा कंट्रोल करेंगे, नेवल पावर के तरफ कंट्रोल करेंगे।
हम्म
इसका मतलब यही है कि ऑस्ट्रेलिया को बेस बनाना चाहते हैं अपने सबमरीन फ्लीट का।
अमेरिका बहुत बड़ा सबमरीन फ्लीट रखता है, तो उसका और नेवल फ्लीट है, तो ये उसका इरादा ये है कि हम ऑस्ट्रेलिया को बेस बना के पूरे इस इलाका, ख़ास तौर से साउथ ईस्ट एशिया, अब देख सकते हैं साउथ ईस्ट एशिया आज की तारीख पे सबसे इकोनॉमिकली ग्रोइंग फोर्स है।
हाँ, तो जरा ये बताइए कि इसमें ऑस्ट्रेलिया की क्या दिलचस्पी है? ये जो पैक्ट हुआ है इसमें ऑस्ट्रेलिया क्यों आया?
देखिए, ऑस्ट्रेलिया अमेरिका का मिलिट्री पार्टनर बहुत दिन से है, और जिसको फाइव आईज कहते हैं, जिसकी इंटेलिजेंस अलायंस है, तो वो अमेरिका के सबसे करीब दोस्ती है उन, उनके साथ है।
सब अंग्रेजी बोलने वाले,
सब अंग्रेजी बोलने वाले, कनाडा जो भी नेटो में है, ऑस्ट्रेलिया जो भी नेटो में है, यू के जो भी नेटो में है, तो ये तीन देश और न्यूजीलैंड, न्यूजीलैंड को मैं गिन नहीं रहा हूँ, तो ये तीन देश कोर उनको मानते हैं फाइव आईज की, कनाडा को लेकर चार, जो कि इंटेलिजेंस पूरी यहाँ से इनकी देशों में उनकी इंटेलिजेंस सेंटर्स है, जहाँ से पूरे जिसको कहते हैं
न्यूजीलैंड, हम्म, मतलब पूरी दुनिया की निगरानी करने के लिए।
निगरानी करने के लिए, इंटेलिजेंस इकट्ठा करने के लिए, और ख़ास तौर से आजकल आप जानते हैं कम्युनिकेशन इंटेलिजेंस जो होता है वो सबसे मुख्य रूप धारण करता है, तो ऑस्ट्रेलिया उसका एक बहुत बड़ा सेंटर है।
जी।
तो एक तो है ऑस्ट्रेलिया, यूनाइटेड किंगडम, अमेरिका ये अलायंस करना चाहता है तो ठीक है, पर ऑस्ट्रेलिया को क्या मिलना है?
हम्म
उनको तो पहला सबमरीन मिलेगा सत्ताईस साल बाद, शायद पच्चीस सत्ताईस साल बाद, वो भी पहला सबमरीन, इसके बाद तीन चार साल में और एक सबमरीन, तो उसका मिलिट्री प्रभाव तो कुछ होने वाला नहीं है। तो इसीलिए ऑस्ट्रेलिया का क्या हित है वो समझ में नहीं आया। उनके दो प्राइम मिनिस्टर्स कीटिंग और टर्नबुल, वो दो कह चुके हैं कि इन दो इसका तो हमें ऑस्ट्रेलिया का कोई हित नहीं दिखता।
जी।
तो सवाल ये है कि अमेरिका का क्या हित है ये साफ है। उसको ये चाहिए कि उनकी नेवी जो है ऑस्ट्रेलिया आए और उनकी ऑस्ट्रेलियन पोर्ट्स जो है उस पर वो रिफ्यूएल करे, उसकी रसद ले और वहाँ को सेंटर बना के इस इलाके में जाए। तो अब
और इस बहाने चीन पर जो उनका पुराना, हाँ
चीन पर दबाव मैं आ रहा हूँ उस पर, उसमें देखिए मिलिट्री हवाई में भी है उनकी मिलिट्री बेस, गुआम में भी उनकी मिलिट्री बेस है। तो ऑस्ट्रेलिया के अहमियत क्या है कि साउथ ईस्ट एशिया जो है, साउथ ईस्ट एशिया का इस इलाके पर एक हिसाब से प्रेशर बनाना, ये ऑस्ट्रेलिया का भूमिका इसमें बहुत बड़ा ये है।
जी
ऑस्ट्रेलिया का एक नियो कॉलोनियल रोल भी इसमें इस इलाके में रहा है, <clears throat> उसके आज उसका जिक्र नहीं करूंगा। और इन सब मुल्कों को मिलके चीन को घेरना आप जानते ही हैं, उसका एक उद्देश्य ये भी है। पर ऑस्ट्रेलिया का मुख्य जो मुझे लगता है मुख्य जो भूमिका है इसमें कि साउथ ईस्ट एशिया को घेरना, क्योंकि वहाँ पर फिलीपींस में फिर शायद उनको बेस की इजाज़त मिलेगी। तो military alliances South East Asia में कायम करने के लिए साउथ ईस्ट एशिया सबसे ज़्यादा इकोनॉमिक डेवलपमेंट तेज़ी से इस वक्त दुनिया में किसी भी इलाके के एवज में वो कर रहा है।
जी।
इसीलिए कि उनका आपस में ट्रेड होता है, चीन से ट्रेड करते हैं, अमेरिका से ट्रेड करते हैं, भारतवर्ष से ट्रेड करते हैं, सबके साथ इनकी ट्रेड बरकरार है और इसीलिए तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं।
हम्म।
तो उस पर दबाव डालने की लगता है ये एक कोशिश है। पर आपने जो कहा तीन सौ अड़सठ बिलियन डॉलर, वो भी सत्ताईस बाल एक सबमरीन मिलेगा, पहला सबमरीन, तीन सबमरीन शायद Virginia class nuclear submarine second hand के रूप में अमेरिका से मिल सकता है, पर वो भी अमेरिका कांग्रेस की अगर उसमें सहमति होगी।
जी। अनुमति मिलेगी, हाँ।
और ये तो आप जानते हैं कि अमेरिका के आज के तारीख पे कोई चीज़ पे सहमति उनकी कांग्रेस में होती नहीं है, तो ये एक प्रश्न चिन्ह उस पर भी बना हुआ है।
जी।
इसीलिए ये ऑस्ट्रेलिया के हित में जितना है उससे ज़्यादा ये है कि वो अमेरिका के हित में है इस इलाके को घेरने के लिए और चीन को शिकारे शिक, निशाने में निशाने।
खास तौर से, हाँ, चीन को पूरे निशाने पे लिया जाए। जी जी, बहुत बहुत शुक्रिया प्रबीर। कितनी हैरानी की बात है ना दोस्तों कि जो युद्ध लड़े जाते हैं उनका आधार कितना फर्जी होता है। जो कारण बताए जाते हैं वो युद्ध के बाद दिखाई नहीं देते, चाहे अफगानिस्तान हो, इराक हो, लीबिया हो या अनगिनत देश। इसके बाद भी हमें दिखाई देता है कि जंग और हथियारों की दौड़ जारी है। इस पर बहुत जरूरी है सतर्क निगाह बनाए रखनी, जिसकी हम कोशिश करते हैं इस कार्यक्रम के जरिए। आपसे अपील है, देखिए, लाइक करिए, शेयर करिए। पड़ताल दुनिया भर की, न्यूज़ क्लिक। शुक्रिया।